कहानी शुरू होती है एक पपेट थियेटर से, जहां बैस्टर नाम का एक पपेट मास्टर लोगों को अपना पपेट सो दिखा रहा होता है। वो इस काम में बहुत ही माहिर था, वो एक मैजिकल डिस्क की मदद से उन पपेट में जान डाल देता था, जिसकी वज़ा से लोगों को उनका परफॉर्मेंस बहुत पसंद आता था, पर बैस्टर के और अच्छा बनने की जिद ने उसमें घमंड और लालच पैदा किया, वो सारे पपेट्स बैस्टर को उस डिस्क से छेड़ चार करने से मना करते हैं, क्योंकि उन्हें नहीं पता कि उस डिस्क में चेंजिज करने से क्या होगा, पर बैस्टर उनकी एक नहीं सुनता है, और वो उस डिस्क में कुछ चेंजिज करके उसे ओन कर देता है, उस डिस्क के देखकर वो तीनों पपेट्स भी बहुत डर रहे होते हैं अब यहाँ से सीन सिफ्ट होती है और हम हार्वी नाम के एक लड़के को देखते हैं जो अपने डॉग जेरी के साथ अपनी सैकल से स्टंट करता हुआ अपने घर पहुँचता है वहाँ उसे उसकी दोस्त मोनिका मिलती है हार्वी उससे कहता है कि आज उसने एक नई गेम खरीदी है जिसका नाम पपेट माश्टर है और वो अपने घर के अंदर जाने लगता है मोनिका उससे कहती है कि ए स्कूल ट्रीप के लिए अपने पैरेंट से पर्मीशन लेना मत बोलना हार्वी घर आकर देखता है उसके डैड अपने म्यूजियम का परजेंटेशन बनाने में बीजी है वो अपने कमरे में चला जाता है और अपना नया गेम खेलने लगता है तब ही कुछ दिर बाद उसके डैड उसके कमरे में आते हैं वो जल्दी से अपना गेम को छुपा कर पढ़ने का नाटक करने लगता है उसके डैड उससे कहता है कि वो काम पे जा रहे हैं और उसे सारा दिन गेम खेलने से मना करके वहां से चले जाते हैं उनके वहाँ से जाते ही आरवी फिर से गेम खेलने में बीजी हो जाता है वो गेम खेलने में इतना बीजी था कि उसे पता भी नहीं चलता है कि कब रात से वापस सुबा हो गई उसने पूरा गेम खत्म कर लिया था अब उसे सिर्फ अपना नाम इंटर करना था जिससे वो उस game के hall of fame में सामिल हो जाएगा वो बहुत खुस हो जाता है तब ही उसे आवाज आती है कि उसके dad घर आ चुके है वो तुरंद game को एक board से छुपा कर सोने का नाटक करने लगता है उसके dad देखते हैं कि वो अभी तक सो रहा है वो उसे देखने जाते हैं पर harvy के जूदों पे पैर पढ़ने की वज़ा से वो वहीं गिर जाते हैं और इसी के चलते harvy का computer भी दिखने लगता है वो जल्दी से उसे छुपाने की kosis करने लगता है पर उसके dad देख लेते हैं और उससे गुस्से में कहते हैं कि वो फिर से सारा दिन गेम खिलता रहा हर्वी जल्दी से अपना नाम टाइप करने लगता है पर उसके डैड उसके हाथ से जोईश्ट्रिक छीन लेते हैं और छीना जप्टी में हर्वी का कम्प्यूटर तूट जाता है हर्वी अपने डैड से गुस्सा होकर चला जाता है वो कहता है कि वो कभी उससे प्यार नहीं करते हर्वी अपने स्कूल के लिए निकल जाता है वो घड़ी में देखता है कि वो बहुत लेट हो चुका है वो अपने स्पीड बढ़ा देता है इधर मोनिका अपने टीचर को हर्वी का वेट करने को कह रही होती है पर वो सब बिना हर्वी को लिये ही ट्रिप पे चले जाते हैं हर्वी वहाँ देखता है कि उनके सहर का मेर वहाँ के म्यूजियम तुड़वा रहा है ये वही म्यूजियम था जिसे उसके डैड बचानी की कोसिस कर रहे थे वहाँ दो वरकर अपने जेसीबी से उस म्यूजियम को तोड़ने के लिए पढ़ते हैं पर जेरी उन्हें रोकने लगता है हर्वी भी उन्हें रोकने के लिए वहाँ आ जाता है वो एक पत्थर उठा कर उनकी तरफ फेकता है जो उस JCB के इंजन में चली जाती है जिसकी वज़से वो खराब हो जाता है और वो JCB आट अप कंट्रूल हो जाता है वहीं कुछ दूर पे मोनीका भी छुपकर ये देख रही थी वो भी हर्वी के चलते अपने ट्रिप पे नहीं गई थी हर्वी के डैड वहां के मेर को कॉल करके उस म्यूजियम को तोड़ने से मना कर रहे थे क्योंकि वो उनकी सहर की एक बहुत पुरानी धरोहर है जिसे उन्हें अच्छे से समाल कर रखना चाहिए पर मेर उसे बताता है कि अब तक तो वो म्यूजियम तूड़ भी चुका होगा वो जल्दी से म्यूजियम की तरफ भागता है इधर JCB के आगे का हैमर गिरने की वज़ा से म्यूजियम के आगे बहुत बड़ा सा गड़ा होने लगता है जिसमें हार्वी और जरी गिर जाते हैं उसे बचाने के लिए मोनिका आती है और वो भी उसके अंदर गिर जाती है हार्वी को वहां अंदर एक कमरा दिखाई देता है जहां बहुत से डरावने दिखने वाले पपेट्स रखे हुए थे हार्वी को वहां मोनिका बे मिलती है तभी हार्वी को वहां दिवार पे एक डिस्क दिखाई देता है जो उसे उसके joystick की तरह ही लगता है वो उसे वहाँ से निकाल लेता है और उसे on कर देता है वहाँ फिर से वही lightning होती है और वहाँ के नीचे से एक घूमती हुई CD निकलती है जो उपर की तरफ जाती है वो तीनों उसके सारे उपर आ जाते हैं हर्वी के डैड भी भागते भागते म्यूजियम तक पहुँच चुके थे वो देखते हैं कि म्यूजियम तो अभी भी सही सलामत है हर्वी मोनिका और जैरी उपर एक बहुत बड़े रूम में पहुच चुके थे वहाँ उन्हें बहुत से puppets दिखाई देते हैं तभी वहाँ उन्हें वही तीन से वही तीन बैसटर के puppets दिखाई देते हैं ड्यमपिध ब्रेनी से कहता है कि हर्वी की हाथ में वो magical desk है मतलब यही हमारा नया master है वो हर्वी से पूछता है क्या वो उनका नया master है हर्वी कहता है कि वो किसी का master नहीं है तब ब्रेनी हर्वी को समझाता है कि उसके हाथ में जो डिस्क है उसी की मदद से पपेट मास्टर सारे पपेट्स को कंट्रोल करता है हर्वी उसे गौर से देखने लगता है और कहता है कि क्या वो भी इने कंट्रोल कर सकता है ब्रेन्यू से कहता है कि तुमें ये साबित करना होगा कि तुम इस डिस्क की पावर को समाल सकते हो उसके बाद तुमें एक पपेट मास्टर बन जाओगे और फिर तुम सारे पपेट्स को वापस से जिन्दा करके इस थेयर्टर को पहले की तरह एक खुबसूरत बना सकते हो मोनिका उनसे कहती है कि ये कोई थेयर्टर नहीं बलकि म्यूजियम है जो कि कुछ दिनों में ही तोड़ दी जाएगी वो तीनों वहाँ से जाने लगते हैं तब वो तीनों पपेट उनने अपने पुराने मास्टर बैस्टर की कहानी एक प्ले के जरिये बताते हैं कि कैसे उनके मास्टर ने पावर के नसे में अंधे होकर अपने हाट को इस डिस्क में डाल दिया पर उसके बाद उसे इस डिस्क के पावर ने हमीसा के लिए कैद कर लिया Dimpet Harvey से कहता है कि वो चाहते हैं कि वो उनका नया master बने और उनके greatest master के hall of fame में सामिल हो जाएं ये सुनके Harvey को उसके game की याद आती है और वो उनकी मदद करने को तयार हो जाता है वो Harvey को ये disk वहाँ उपर center में रख देने को कहते हैं जिससे उनके बाकी के पपिट्स जिंदा हो जाएंगे हर्वी डिस्क के पीछे एक बटन के बारे में पूछता है ब्रेनी उससे वो बटन को हाथ लगाने से मना करता है क्योंकि इसी के वज़े से उसके पुराने माश्टर ने सब कुछ बरवात कर दिया था हर्वी उस डिस्क को फिर से घुमाता है और इस बार उसकी वज़े से एक ड्रैगन पपिट वहाँ गिरता है जो अपने मुह से आग भी निकाल सकता था और हर्वी उस डिस्क की मदद से उसे कंट्रोल कर सकता था ब्रेनी हर्वी को वो डिस्क को उसके सही जगा पे रख देने को कहता है जो बिलकुल उनके उपर था तब ही वहाँ हर्वी के डैड अंदर आ जाते हैं सारे पपेट्स अपने आपको छुपाने लगते हैं वो ड्रेगन भी वहीं बेजान पपेट की तरह ही लेड जाता है हर्वी के डैड उसे वहाँ देखकर उस पर बहुत गुसा करते हैं वो कहते हैं कि उसने उनके पूरे म्यूजियम को परवात कर दिया हर्वी अपने डैड को समझाने की कोसिस करने लगता है और उन्हें वो मैजिक डिस्क भी दिखाता है और उन्हें सब कुछ बताता है उस मैजिकल डिस्क के बारे में और उन्हें सब कुछ बताता है उन पपेट्स के बारे में पर उसके डैड उसकी कोई भी बातों का भरोसा नहीं करते हैं उन्हें लगता है कि हर्वी हमेशा के तरह बस बाते बना रहा है, हर्वी उस ड्रैगन को उठा कर उन्हें दिखाने की कोसिस करता है, पर वो ड्रैगन बिना कोई हरकत किये वैसे ही पड़ा रहता है, हर्वी इस बात से बहुत गुसा हो जाता है, वो कहता है कि कभी भी उसके दैड उस पे भरोसा नहीं करते, क्योंकि उन्हें सिर्फ अपने म्यूजियम से प्यार है, उसके डैड भी सोचने लगते हैं, कि वो हर्वी पे कुछ जादा ही गुसा कर गए, और वो उस डिस्क को उसे वापस देने लगते हैं, तभी पीछे से ग्रंपी उन्हें मार कर गिरा देता है, और वो बाकि सभी पॉपेट्स डिस्क को गिनने से बचाते हैं, ब्रेनी वो डिस्क हर्वी को दे देता है, और जल्दी से उसे उपर वहां लगा देने को कहता है, हर्वी उस ड्रैगन पे बैठ जाता है, और उपर की तरफ जाने लगता है, उसके डैड उसके पी ब्रेन उसे कहता है कि ये डिस्क को स्टॉम क्लावड से इनर्जी मिलेगी और सारे पपेट्स जिंदा हो जाएंगे कुछ देर में ही उनका म्यूजियम स्टॉम क्लावड तक पहुँच चुका था और उससे डिस्क को इनर्जी मिलती है जो वहाँ बाकी के पपेट्स तक पहुँचती है और वो सब जिन्दा होने लगते हैं पर तभी हार्वी के डैड आकर उस डिस्क को निकाल देते हैं और वो म्यूजियों वापस से नीचे अपने जगा पे आ जाता है हर्वी अपने डैड पे बहुत गुश्सा करता है कि वो कब उस पे बिलिफ करना सुरू करेंगे वो जाकर डिस्क को उठाता है वो अब भी काम कर रहा था और तभी वहाँ हॉल अफ फेम का बोर्ड उनके सामने उभरता है वहाँ अब तके सारे ग्रेटेस्ट मास्टर के लिष्ट में हर्वी का विनाम होता है वहाँ के सारे पपेट्स हर्वी की जीत में उसके लिए उसे बधाई देने लगते हैं तभी हर्वी के नीचे वही सीडी कुलती है और वो सब नीचे के रूम में पहुंच जाते हैं जहां वो डरामने से दिखने वाले पपेट्स रखे थे हर्वी उन सारे पपेट्स को भी जिंदा करने का सोचता है सब उसे ऐसा करने से मना करते हैं पर हर्वी कहता है कि वो अब एक मास्टर है इसलिए वो इन सब को भी जिंदा करेगा वो उन सब को जिंदा करने की कोसिस करने लगता है पर वो डिस्क काम नहीं कर रहा था वो उस डिस्क के पीछे के बटन को दबा देता है उसके ऐसा करते ही वहां नीचे से एक बॉक्स निकलता है जिसमें उन पपिट्स का पुराना मास्टर बैस्टर होता है बैस्टर अपने पावर से वहां के पपिट्स को जिन्दा करने लगता है जो सब उसके गुलाम थे ग्रमपी उसे ये सब बंद करने को कहता है पर वो उसे और ब्रेनी को भी अपना गुलाम बना लेता है हर्वी अपने डिस्क की मदद से उसे रोकने की कोसिस करता है पर बैस्टर उसे वो डिस्क उसे दे देने को कहता है पर हर्वी उससे कहता है कि वो उसे हरा कर इन सब को उसकी गुलामी से आजाद करवा देगा बैस्टर उस पे हमला कर देता है और उससे वो डिस्ट छेनने के कोसिस करने लगता है हर्वी को बचाने के लिए उसके डैड आगे आते हैं पर बैस्टर अपने पावर से उन्हें भी एक पपिट बना देता है और वहाँ के सारे पपिट हार्वी को पकड़ने के लिए उसकी तरफ जाते हैं बैस्टर हार्वी के हाथ से वो डिस्ट छेन लेता है वो तीनों किसी तरह अपने आपको उन पपिट से बचा कर वहाँ के द दिखाई देती है जिसमें उसके heart की जगा वो disc लगी थी वो अब वहाँ से बाहर निगलने की कोसिस काने लगते हैं तब ही Jerry उन्हें एक रास्ता दिखाता है वहाँ एक lift दे उपर जाने के लिए वो उसके सारे उपर जाने लगते हैं बैस्टर बाहर आकर सहर के लोग और पूरे सहर को ही पपेट्स में बदनने लगता है, तब तक हार्वी और मौनिका भी उपर पहुंच चुके थे, हार्वी छुपता हुआ बैस्टर के नजदीक पहुंचता है, और किसी तरह उससे वो डिस्क छीन लेता है, और वो भाग कर डिस्क को वापस से उसके जगा पे लगा देता है, जिससे उसके डैड और वो तीनों पपेट्स वापस से जिन्दा हो जाते हैं, पर बैस्टर फिर से वो डिस्क हार्वी से छीन लेता है, और उसके डैड उस ड्रैगन को लेकर आते हैं, और उसे बचा लेते हैं, वो कहते ह कि उसे किसी भी हाल में इस बैस्टर को हराना होगा नहीं तो वो पूरे सहर को पपेट्स में बदल देगा हर्वी उसे रोकने पहुचता है वो बैस्टर अपने बैट्स को उस पे हमला करने भेजता है पर ड्रैगन की आग से वो सारे बैट्स खत्म हो जाते हैं बैस्टर अब भी अपने पावर से उन पर हमला कर रहा होता है हर्वी उसके हमलों से बचने की कोजिस कर रहा था वो अपने डैट्स से उसका ध्यान भटकाने को कहता है और वो जाकर उससे वो डिस्क छीन लेगा वो सब बैस्टर की तरफ बढ़ते हैं उसके डैट वहां से जम्प करके बैस्टर तक पहुँचते हैं और वो जल्दी से कूद कर उसके हाथ से वो डिस्क छीन लेता है पर बैस्टर मोनिका को पगड़ लेता है और उसके बदले में उससे वो डिस्क वापस मांगता है हर्वी सोचने लगता है कि इस डिस्क में ऐसा क्या है कि इसे लेने के लिए ये कुछ भी कर सकता है तब उसे बैस्टर की तस्वीर याद आती है और वो जाकर उस डिस्क को उसके हार्ट के पास लगा देता है जिसके तुरंत बाद उसके सरीर से ग्रीन कलर्ज के गैस निकलने लगते हैं और वो अपने असली रूप में आ जाता है बेस्टर हार्वी को उसके वापस से असली रूप में लाने के लिए थैंक्स बोलता है और वो गायब हो जाता है सारे लोग जो पपेट्स बन जुके थे वो वापस से ठीक हो जाते हैं उस डिस्क को म्यूजियम में रख दिया जाता है जिसे देखने के लिए बहुत से लोग आने लगे थे और उस पपेट थेयर्टर को भी सहर के लोगों के लिए फिर से खोल दिया गया और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज दो लाइक और शेर दा वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्रेश देट बेल इकन